ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग, शुभ गुरुवार, हैप्पी थर्सडे। गुरुवार की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आइए हम सभी सपरिवार सहित मिलकर आज के दिन का स्वागत करते हैं और आज के दिन को शुरू करने के लिए आइए सभी मिलकर बाबा से आशीर्वाद लेते हैं। बाबा का आशीर्वाद जब मिल जाता है तो हमारे अंदर एक शक्ति, एक विश्वास, श्रद्धा, सबूरी सब कुछ आ जाता है। हम हर कार्य को करने में सक्षम होने लग जाते हैं। आइए अपने बाबा के श्री चरणों में बैठकर आज का दिन शुरू करते हैं। आइए बाबा का धन्यवाद सभी मिलकर करते हैं। बाबा, हम सबकी गलतियों को क्षमा करना बाबा, जाने अनजाने में यदि कोई भूल चूक हो जाती हो तो माफ़ करना। और ये तो अब हम सब जानते हैं कि बाबा हमसे कितना प्यार करते हैं। बाबा हमसे बहुत प्यार करते हैं और हम सभी की रक्षा करने के लिए हर बार संकेत देते हैं, हर बार हमें जागरूक करते हैं, किसी ना किसी माध्यम से हमें इशारा देते हैं ताकि हम संभल जाएं और अच्छे कार्य करें। लेकिन वही बात है ना कि वो इशारा, वो संकेत वही समझ पाता है जो बाबा के करीब होता है, वही समझ पाता है जिसके अंदर श्रद्धा और सबूरी होती है। क्योंकि सब्र रखने वाला इंसान किसी भी परिस्थिति को बहुत आसानी से झेल सकता है, बहुत आसानी से उसको पार कर सकता है। क्योंकि जब सबूरी होती है ना तो हम किसी जल्दबाजी के कार्य में नहीं जाते, हम बहुत धैर्य से काम करते हैं। जब तक अपना मन संतुष्ट नहीं हो जाता हम उस कार्य को नहीं करते। इसलिए सबूरी रखनी बहुत ज़रूरी है। सब्र से किया गया कार्य हमेशा सक्सेसफुल होता है, हमेशा सफल होता है। इसलिए थोड़ा रुक जाने में कोई बुराई कभी नहीं होती। देर होती है लेकिन लंबे समय तक सफलता हमारे पास रहती है और हम उस चीज़ का बाकायदा लाभ भी उठाते हैं। और ये तो हम लोग सब जानते हैं, सभी को मालूम है कि जीवन में परिस्थिति जब अपने आप से ना सुलझे तो सारी बागडोर सब कुछ अपने बाबा पर छोड़ दो, अपने भगवान पर छोड़ दो और बस उनका चिंतन करो, अपने आप को उनके हवाले कर दो। बाबा अब तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, मेरे बस की बात ना है। और बस उनका चिंतन करो, विश्वास रखो, क्योंकि वो सब जानते हैं और वो आपको संभाल लेंगे।
बस इतना विश्वास जब होगा तो सब कुछ अपने आप सही हो जाएगा। क्योंकि जब वो संभालेंगे ना तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपको कुछ ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। आपको ये भरोसा होगा कि भगवान सब संभाल लेंगे, बस मुझे मेहनत करनी है और ईमानदारी से कार्य करना है, चाहे जो भी कार्य हो। क्योंकि कहते हैं ना, मनुष्य हम सभी सुबह से शाम तक कितना भी काम कर लें, लेकिन हम उतना नहीं थकते जितना कि एक बात को बार बार सोचते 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 थक जाते हैं। उस एक ही बात को बार बार जितना ज़्यादा गंभीरता से लेते जाते हैं, वो उतनी ज़्यादा ही हमारे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करती जाती है। होता है ना, इसलिए काम से नहीं थकते लेकिन चिंता करने से थक जाते हैं। इसलिए चिंता नहीं करनी है, मेहनत करनी है और लगन से हर कार्य को सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करनी है। हमें उलझनों में नहीं फंसना है, हमें सॉल्यूशन की तरफ देखना है। अगर मान लीजिए आपके रूम में अंधेरा है, ठीक है, तो आप क्या अंधेरा अंधेरा थोड़ी ना चिल्लाओगे, आप ये देखोगे कि लाइट कहाँ है, लाइट का स्विच ऑन करना है तो प्रकाश हो जाएगा। मेरी बात को समझ रहे हो ना? अंधेरा तो जीवन में है ही, वो तो दिख ही रहा है कि अंधेरा है, लेकिन हमें क्या ढूंढना है? वो स्विच जो उजाला कर सकता है। मालूम है कि अंधेरे में ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन असंभव नहीं है, मिल जाएगा। कोशिश करने से सब कुछ होता है। इसलिए मुझे नहीं पता ये एग्जाम्पल क्या था, कैसा था, लेकिन उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। मेरी बात आपको समझ में आती है, इसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। भले मेरा तरीका समझाने का क्या भी है, लेकिन आप समझ जाते हो, वो मुझे अच्छा लगता है। तो बस कहने का मतलब यही है कि प्रॉब्लम्स तो पूरी लाइफ भर में है, लेकिन अगर हम सिर्फ प्रॉब्लम्स को देखेंगे तो लाइफ को जीना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हमें सब कुछ देखना है, प्रॉब्लम्स के साथ रहते रहते सॉल्यूशन को पकड़ना है, क्योंकि सॉल्यूशन ही हमें इस प्रॉब्लम से बाहर निकालेगा। ठीक है, तो बस चिंता को नहीं, बाबा को देखना है। बाबा से ही सारी चिंताएँ खत्म हो जाएंगी। उसका प्यारा सा हंसता हुआ जो चेहरा है ना, वो बहुत सुकून देता है। कभी गौर से देखना, आंखें बोलती हैं साईनाथ की। आप बाबा को देखोगे, बाबा आपको देखेंगे। आप उनसे बात करोगे, वो आपको उत्तर देंगे। कैसे देंगे ये वो जाने। उनकी योजनाएं हमसे कहीं ज़्यादा अधिक अच्छी हैं। बस देखने में, समझने में और अपने ऊपर आने में थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन वो देता है। चलिए अब प्रार्थना शुरू करते हैं मेरे साथ मिलकर। आइए सभी लोग प्रार्थना करें जिनके भी आज प्रेयर में नाम है। आइए सबके लिए प्रेयर करते हैं। बाबा सबका भविष्य उज्जवल हो, सबके जीवन में खुशियाँ हो, सब हेल्दी रहें, हैप्पी रहें, खुश रहें और सबकी लाइफ बिल्कुल बाबा सुलझी हुई हो। सबके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ हो। हम आपके श्री चरणों में बैठकर यही प्रार्थना करते हैं देवा कि सभी खुश रहें। और आज की प्रार्थना के नाम है, आपके श्री चरणों पर रखती हूँ मालिक। कैशल पंचाई जी, संबित जी, नीलम जी, सुभाष जी एंड रानू जी, पूजा कपिल जी, किरण उधवानी जी, अंजलि तीर्थानी जी, श्रेयान बच्चा, साई रेखा जी, Madan Mohan ji, Manju ji and all families. बाबा, इन सभी पर रहम नज़र करना, इन सब की झोली खुशियों से भरना, इन सब के आँगन में खुशियों खुशियों का बाबा भंडार भरे, खुशियों की खुशियों की गूंज हो। बस मेरी आपसे ये प्रार्थना है कि हर चेहरा, हर ज़िंदगी, हर घर खुशियों से भरपूर हो बाबा। सभी के जीवन में आपका आशीर्वाद हो, हम आपसे ये प्रार्थना करते हैं। और जो स्वस्थ नहीं है, जिनकी सेहत अच्छी नहीं बाबा उन्हें स्वस्थ रखना, उन्हें कोई भी प्रकार की कोई तकलीफ़ ना हो, किसी भी प्रकार की कोई चिंता ना हो, सभी को चिंता मुक्त करना मेरे मालिक, सभी की चिंता को ख़त्म करना, रहम करना, अपने भक्तों की श्रद्धा की लाज रखना मेरे बाबा। और आज केशल जी का बर्थडे है। केशल जी, आपको आपके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। साईं आपको सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, बाबा की कृपा आप पर सदैव बरसती रहे, आपका जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे और आने वाला हर दिन बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए, आपकी हर मनोकामना पूरी हो, हम बाबा से यही प्रार्थना करते हैं। सुभाष जी एंड रानू जी की मैरिज एनिवर्सरी है। सुभाष जी एंड रानू जी को इस शुभ दिन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। साईं आप दोनों को सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, आप दोनों का जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे, जीवन आंगन खुशियों भरा रहे और बस आपकी हर इच्छा, हर मनोकामना, हर विश पूरी हो। हम बाबा से यही चाहते हैं कि आपका जीवन सदा सुखमय बना रहे। और साईं रेखा जी का बर्थडे है। रेखा जी हैप्पी बर्थडे। साईं आपको भी सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, बाबा की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर सदा बरसती रहे। आपका देखा हुआ हर सपना बाबा पूरा करें, हर विश, हर मनोकामना पूरी हो। हम श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना करते हैं कि बाबा सब पर रहम करना, सबकी श्रद्धा की लाज रखना। और आज दीपा धर्मा जी का बर्थडे है। दीपा जी हैप्पी बर्थडे। साईं आपको सदा खुश रखें, हेल्दी रखें, हैप्पी रखें, बाबा जी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे, आपकी लाइफ बहुत खुशियों भरी रहे, आप हमेशा हेल्दी रहें, हैप्पी रहें। बाबा आपकी हर विश पूरी करें, आपको सदा खुश रखें और आपकी लाइफ का हर सपना पूरा हो। मेरी श्री साईं चरणों में प्रार्थना है कि बाबा आपको बहुत सारी खुशियाँ दें, आपकी झोली, आपका आंचल सदा खुशियों से भरपूर रहे। मालिक सबकी इच्छा पूरी करे, सब पर रहम करे, सबके आंगन में, सबके घर में सुख समृद्धि खुशियाँ हो। हम तो यही प्रार्थना करते हैं।
और मेरे साथ साथ आप भी प्रार्थना किया करो। मेरे करने से ही नहीं, हम सबके करने से होगा, है ना? ये बाबा का दरबार बहुत दयालु है साईनाथ। जब हम सब लोग उनसे मिलकर प्रार्थना करेंगे ना तो बहुत जल्दी सुनेंगे। इसलिए जब भी हम प्रार्थना करते हैं, आप भी मेरे साथ साथ ही किया करो। अपने मन ही मन साईं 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 रटते रहा करो। उनके नाम में ही वो हर सुख है, उनके नाम में ही पूरी ज़िंदगी है। उनका नाम ही हमारे लिए चमत्कार है, क्योंकि हम उनका नाम ले पाते हैं अपनी ज़ुबान से। ये किसी चमत्कार से कम नहीं है, उन्होंने हमें चुना है। ये कोई छोटी बात है ना जी ना, ये तो बहुत बड़ी बात है। ठीक है, तो चलिए अब प्रार्थना करते हैं, ग्यारह वचनों को पढ़ते हैं और आज का दिन शुरू करते हैं। जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर। त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरण आ खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आओ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे न अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक, राजाधिराज योगिराज परब्रह्म, श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। बाबा की कृपा से आज की प्रार्थना यहीं पर संपूर्ण होती है। साईं सभी पर दया करें, सबका भला करें, सबकी विश पूरी हो। और आज गुरुवार है तो मुझे लगता है आप सबको मालूम होगा कि आज हम सभी को बैठकर नाम जाप करना है साढ़े बारह बजे SAI DIDAR परिवार के साथ, SAI DIDAR channel पर ठीक साढ़े बारह बजे आना ना भूलिएगा। ठीक है, मैं आपको वहीं पर मिलेंगे हम एक साथ, एक साथ बाबा के साथ और ढेर सारी खुशियों के साथ। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं लाइफ में साढ़े बारह बजे। तब तक के लिए दिन शुरू कीजिए, साईं सबका भला करे और आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। ओम श्री साईं जय साईं जय जय SAI RAM.